हेलो फ्रेंड्स टेस्टी टुिस्ट में आपका स्वागत हैं, आज हम बनाएंगे पकोडे वाली कड़ी, कड़ी पकोडे वाली बनाएंगे लेकिन हम एक टुिस्ट के साथ बनाएंगे, इसमें हम डालेंगे मेथी, आज हम बनाएंगे मेत्री वाली कड़ी तो आईए देख लेते हैं इसमें क्या-क्या डालना है कड़ी बनाने के लिए लेंगे हमें कटोरी वेशन एक बड़ी कटोरी दहीं की एक बड़ी कटोरी मेत्री की थोड़े से प्याज अपिंच ओफ हिंग लसन अद्रक, कड़ी पत्ता, आदा चम्मच हल्दी, वंचोथाई चम्मच काली मिर्च, आदा चम्मच धनिया पाउडर, आदे से थोड़ा कम चम्मच लाल मिर्च, और एक बड़े वाला चम्मच नमक, ओली वाइल लेंगे, आईल आप कोई भी ले सकते हैं, जो आप खाते हो, त पकोड़े बनाने के लिए यह मैंने वेसन अलग से लिए, थोड़ा धनिये की पत्तिया इसके बीच में डालेंगे, और थोड़ा सा इसमें बेकिंग सोटा आट करेंगे, और और ऐल करने के लिए, सबसे पहले हम दही और वेसन को मिक्स करके, कड़ी का बैटर त्यार कर ले अगर दही थोड़ी आपकी ज्यादा खट्टी हो तो दही थोड़ी कम भी ले सकते हैं, और इसके अंदर में एक गिलास पानी मिला दूँगी, अब इसमें थोड़ी हल्दी मिक्स कर देंगे, थोड़ी हल्दी मैंने मिक्स कर दिये, थोड़ी बचा के रखोंगी, जब हम इसको छोक लगाएंगे, तो थोड़ी हल्दी तब भी आड़ करेंगे, और थोड़ी काली मिर्च डाल दूँगी, यह हमारा बैटर त्यार हो चुका है कड़ी बनाने के लिए हमने कड़ाई में गी ले लिया है इसके अंदर हम डालेंगे हींग आदा चाम मच राई मस्टर्ड सीड्स इनको भूम देंगे अच्छे तरह से बीच में यह डालेंगे कड़ी पस्ता अध्रक लसर एक दो मिनट इसको भूनने के बाद हम इसमें डालेंगे प्याज प्याज कोई एक से दो मिनट तक भूलेंगे फ्लेम मैंने मीडियम ही रखी हुई है अब मैं इसमें डाल दूंगी मेति के बीचता मेति क दाल के अप्यूश्च दूंगे हुई है अब इसमें जो हमारी हल्दी हमने बचा के रखी थी वो डाल देंगे और लाल मिर्च डाल देंगे धनिया पाउडर डाल देंगे नमक हम बाद में डालेंगे और ये काली मिर्च जो हमारी बची हुई है ये हम पकोडे में डालेंगे अब दो मिनिट के लिए मिथी को भून कर अब हम इसमें यह जो कड़ी का वैटर हमने बना के तियार करके रखा हुआ है वो डाल देंगे एक गिलास पानी मेने पहले डाल दिया था अब एक गिलास पानी और डाल दूंगे अब इसको हम हाई फ्लेम पर कर देंगे जब तक की कडी हमारी बॉयल नहीं हो जाती हुआ है जितिन दिर हमारी कडी बॉयल होती है उतिन दिर हम बीच बीच में हिलाते रहेंगे और पकोडे का वैटर भी तियार कर लेते हैं पकोडे बनाने के लिए यह मैंने वेच्टे और थोड़ा सा धनिया, थोड़ा इसमें जो मैंने काली मिर्च बचा के रखी हुई है, वो डाल दूँगी, थोड़ी लाल मिर्च, और थोड़ा सा नमक, साथी में इसमें डालूँगी थोड़ा बेकिंग पाउडर, थोड़ा पाणी डाल कर, बहुत ज्यादा पतला नहीं करना इसको हमने, इसकी एक थिक पेस्ट बना लेंगे, चलिए, अब यह हमारा बैटर पकोड़ों का भी त्यार हो चुक है, अब हम इसके पकोड़े निकाल लेते हैं, बीच बीच में हम सड़ी को हिलाते जाएंगे, जब तक कि यह बवाई नहीं हो जाएंगे, और इधर हम पकोड़े निकाल लेते हैं, आप चाहे तो चम्मच का प्रयोग भी कर सकते हैं, लेकिन हाथ से यह जादा अच्छे बनते हैं, जैसी मैं बीच में डालती हूँ, साथ की साथ यह उपर आ जाते हैं, यह देखिए कितने अच्छे गोल-गोल पकोड़े बनकर हमारे प्यार हो गए हैं, बस इसको थोड़ा सा ही हमने ज्यादा नहीं इसको तलना, यह जल्दी बनकर तयार हो जाते हैं, इसको अच्छी तरह से 3-4 उबाल इसमें दिलवाएंगे, इसको हमने 8-10 मिनट के लिए हाई फ्लेम पर रखना है, इतनी तरह में यह अच्छी तरह से उबल जाएंगे, अब इसमें हम पकोडे भी डाल देंगे, पकोडे डालने के बाद, इसको 7-8 मिनट लो फ्लेम पर रख देंगे, लिजे, हमारी कडी बनकर तयार हो चुकिये, गैस का फ्लेम बनकर देंगे, अगर आप ज्यादा खट्टी खाना पसंद करते हैं, तो आप इसमें एक लेमन का रसमी चोड़कर डाल सकते हैं, अगर तो ये थी हमारी मेथी वाली कडी की रेसीपी, इसको चाहे तो आप चावल के साथ खा सकते हैं, या फिर परांठा के साथ खा सकते हैं, खुद भी ट्राइ करें घर में, और मेरे साथ शेर करें, अगर ये रेसीपी अच्छी लगी हो, तो लाइक करें, और मेरे चैनल को प् झाल झाल